जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस प्लेटफॉर्म पर। आज मैं लेकर आया हूँ Army gd exam के अंदर आने वाले क्वेश्चनों का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट model paper, जिसके अंदर हम पूरे 50 क्वेश्चन जीके, साइंस, मैथ और रीजनिंग के लेकर आए हैं। तो अगर आप भी Indian Army के एग्जाम की तैयारी करते हो तो ये पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप नए हो हमारे यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना पहला पार्ट है सामान्य ज्ञान का, और पहला क्वेश्चन है International Women's Day is celebrated on which date, यानी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, 10 जून, 5 अप्रैल, 8 मार्च या फिर 4 जून को। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है वो प्रतिवर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, what is the name of Lal Bahadur Shastri Samadhi in Delhi, यानी लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, विजय घाट, राजघाट, शांति स्थल या फिर शक्ति स्थल। तो दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की जो समाधि है उनका नाम क्या है, Vijay Ghat. Option number A अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, who is the first women prime minister of any Muslim country, यानी किसी भी मुस्लिम देश की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी। चार ऑप्शन दे रखे हैं, शेख हसीना, इंदिरा गांधी, बेनज़ीर भुट्टो या फिर मार्गरेट थैचर। तो किसी भी मुस्लिम देश की जो पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी वो थी ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, बेनज़ीर भुट्टो। ये पाकिस्तान की पहली महिला प्रधानमंत्री थी, ठीक है। जबकि शेख हसीना बांग्लादेश की पहली महिला प्रधानमंत्री, इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री और मार्गरेट थैचर इंग्लैंड की पहली महिला प्रधानमंत्री थी। अगला क्वेश्चन अपना, which is the largest island in the world, यानी विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, मालदीव, इंडोनेशिया, श्रीलंका या फिर ग्रीनलैंड। तो विश्व का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो है ग्रीनलैंड। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। जबकि अगर द्वीप समूह की बात करें तो विश्व का जो सबसे बड़ा द्वीप समूह है वो इंडोनेशिया है, ठीक है। और ध्यान रखना ग्रीनलैंड पर डेनमार्क का अधिकार है, आधिकारिक तौर पर जो ग्रीनलैंड है वो डेनमार्क का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन अपना, when did India and China sign Panchsheel, यानी पंचशील पर भारत और चीन ने कब हस्ताक्षर किए थे। चार ऑप्शन दे रखे हैं, 1950, 1962, 1985 या फिर 1954 पर। तो पंचशील समझौते पर भारत और चीन के हस्ताक्षर हुए थे 1954 में। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, who is the first women to receive the Dada Saheb Phalke award, यानी दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, देविका रानी, मधुबाला, हेमा मालिनी या फिर रेखा। तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाली जो पहली महिला थी वो ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, देविका रानी, ठीक है। देविका रानी को उन्नीस सौ उनसत्तर के अंदर ये पुरस्कार दिया गया था।
अगला क्वेश्चन है अपना, who is the author of the book Abhijnana Shakuntalam, यानी अभिज्ञान शाकुंतलम पुस्तक के लेखक कौन है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, कालिदास, सूरदास, कबीरदास या फिर जयदेव। तो अभिज्ञान शाकुंतलम ये एक संस्कृत भाषा में लिखी हुई पुस्तक है और इसके लेखक है कालिदास। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। अभिज्ञान शाकुंतलम के अलावा कालिदास ने मेघदूत और रघुवंशम जैसी किताबें भी लिखी थी। अगला क्वेश्चन अपना, which country will organise the T twenty world cup 2022, यानी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कौन सा देश करेगा? चार ऑप्शन दे रखे हैं, भारत, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका या फिर इंग्लैंड। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो 2022 में इस वर्ष होगा, इसका आयोजन कौन सा देश करेगा? ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन है अपना, when did Columbus discover America, यानी कोलंबस ने अमेरिका महाद्वीप की खोज कब की? चार ऑप्शन दे रखे हैं, चौदह सौ बानवे, चौदह सौ अट्ठानवे, चौदह सौ छियानवे या फिर चौदह सौ अठहत्तर। तो अमेरिका महाद्वीप की खोज किसने की थी? कोलंबस ने, और कब की थी? चौदह सौ बानवे में। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा, जबकि चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा ने भारत की खोज की थी। अगला क्वेश्चन अपना, where was the Mughal emperor Akbar born, यानी मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, लाल किला में, पठानकोट में, अमरकोट के दुर्ग में या फिर कंधार में। तो मुगल सम्राट अकबर का जन्म अमरकोट के दुर्ग में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर इनका जन्म किस वर्ष हुआ तो पंद्रह अक्टूबर उन्नीस चौदह सौ पंद्रह सौ बयालीस के अंदर। ठीक है, पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस को अमरकोट के दुर्ग में इनका जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन अपना, when did India launch its first satellite with the help of the Soviet Union, यानी भारत ने अपना पहला उपग्रह सोवियत संघ की सहायता से कब छोड़ा था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर या उन्नीस सौ अड़सठ। तो भारत ने जो अपना पहला उपग्रह छोड़ा वो है उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को, और किस देश की सहायता से छोड़ा था? सोवियत संघ की, और उसका नाम था आर्यभट्ट। तो ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, whose childhood name was Prince Siddharth, यानी राजकुमार सिद्धार्थ किसका बचपन का नाम था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, महावीर स्वामी, गौतम बुद्ध, सम्राट अशोक या फिर समुद्रगुप्त। तो इनमें से राजकुमार सिद्धार्थ किसके बचपन का नाम था? ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। गौतम बुद्ध के जो बचपन का नाम था वो सिद्धार्थ था, जबकि महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान था। अगला क्वेश्चन अपना, which of the following site is related to copper mining, यानी निम्न में से कौन सा स्थान कॉपर खनन से संबंधित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, कोलार, गया, खेतड़ी या फिर मयूरभंज। तो इनमें से कौन सा स्थान है जो कॉपर यानी तांबे के खनन से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, खेतड़ी। ये राजस्थान के झुंझुनू जिले में स्थित है।
अगला क्वेश्चन अपना, Jim Corbett national park is in which state, यानी जिम कार्बेट नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, उत्तराखंड, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल या फिर बिहार। तो जिम कार्बेट ये भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय नेशनल पार्क है और ये कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, उत्तराखंड में। लास्ट क्वेश्चन अपना जीके का, for how long is the Rajya Sabha member elected, यानी राज्यसभा के सदस्य का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, पाँच वर्ष, छः वर्ष, चार वर्ष या फिर एक वर्ष। तो राज्यसभा जो भारतीय संसद का एक अस्थायी सदन है और इसके सदस्य का चुनाव छः वर्षों के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। सेकंड पार्ट है अपना जनरल साइंस का, और साइंस का पहला क्वेश्चन है, which of the following is not a non metal, यानी इनमें से कौन अधातु नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, ब्रोमीन, पारा, क्लोरीन या फिर ऑक्सीजन। तो इनमें से कौन सी एक अधातु यानी अधातु नहीं है यानी धातु है? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, पारा। ठीक है, पारा एक अधातु नहीं है बल्कि एक धातु है। अगला क्वेश्चन अपना, what is the fourth state of matter, यानी द्रव की चतुर्थ अवस्था कौन सी होती है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, ठोस, तरल, प्लाज्मा और गैस। तो कोई भी द्रव होता है उसकी जो पहली अवस्था होती है वो होती है ठोस, ठीक है, दूसरी तरल, तीसरी गैस और चौथी होती है प्लाज्मा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। चौथी अवस्था कौन सी होती है? प्लाज्मा। जबकि पांचवी जो अवस्था होती है द्रव की वो बोस आइंस्टाइन कंडक्ट होती है। अगला क्वेश्चन है अपना, the formula of ammonium chloride is, यानी अमोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, N H four C L, N H four C L two, N H C L two या इनमें से कोई नहीं। तो अमोनियम क्लोराइड का जो फॉर्मूला है वह ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, एन एच फोर सी एल। अगला क्वेश्चन अपना, which part of the body is affected by polio, यानी पोलियो से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, यकृत, तंत्रिका तंत्र, आंख या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पोलियो से अपने शरीर का नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, what is the unit of measurement of the speed of a ship, यानी पानी के जहाज की गति को मापने की इकाई क्या है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, नॉट, अश्वशक्ति, मीटर पर सेकंड या इनमें से कोई नहीं। तो पानी के जहाज की जो गति है वो किससे नापी जाती है, उसकी इकाई क्या है? ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा, नॉट. अगला क्वेश्चन है अपना, what is the boiling point of water, यानी पानी का क्वथनांक कितना होता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, अस्सी डिग्री सेल्सियस, निन्यानवे डिग्री सेल्सियस, सत्तानवे डिग्री सेल्सियस या फिर सौ डिग्री सेल्सियस। तो पानी का क्वथनांक यानी एक ऐसा तापमान जिस पर पानी भाप बन के उड़ने लग जाता है, तो कितना है? ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा, सौ डिग्री सेल्सियस।
अगला क्वेश्चन है अपना, what happens to the speed of sound as the temperature increase, यानी ताप बढ़ने पर ध्वनि के वेग में क्या परिवर्तन होता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, वेग बढ़ता है, वेग घटता है, अपरिवर्तित रहता है या इनमें से कोई नहीं। तो जब टेम्परेचर बढ़ता है तो ध्वनि का वेग भी बढ़ता है। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ध्यान रखना, एक डिग्री टेम्परेचर, एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ता है तब ध्वनि का वेग 0.61 मीटर पर सेकंड के हिसाब से बढ़ता है। अगला क्वेश्चन अपना, what material is use to make lead pencil, यानी लेड पेंसिल बनाने में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ग्रेफाइट, लेड, कार्बन या फिर माइका। तो लेड पेंसिल बनाने के लिए किस पदार्थ का प्रयोग करते हैं? ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा, ग्रेफाइट, ठीक है। ध्यान रखना, लेड पेंसिल के अंदर लेड की जो मात्रा है वो ज़ीरो परसेंट होती है। अगला क्वेश्चन है अपना, how many calories are in one kilo calorie, यानी एक किलो कैलोरी में कितनी कैलोरी होती है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, सौ कैलोरी, एक हज़ार कैलोरी, दस कैलोरी या फिर दस हज़ार कैलोरी। तो एक किलो कैलोरी के अंदर हमेशा एक हज़ार कैलोरी होती है, ठीक है। और एक कैलोरी के अंदर चार पॉइंट दो जूल होता है। ऑप्शन नंबर बी अपना या राइट आंसर हो जाएगा कि एक किलो कैलोरी में एक हज़ार कैलोरी होती है। अगला क्वेश्चन अपना, what is the chemical formula of gold, यानी सोने का रासायनिक सूत्र क्या है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ए जी, ए यू, एच जी या फिर एफ। सोने का जो रासायनिक फॉर्मूला है वो है A U. Option number B अपना राइट आंसर हो जाएगा, जिसको विज्ञान की भाषा में औरम कहा जाता है, ठीक है। और सोने का परमाणु क्रमांक 79 होता है, ठीक है। और अगर ए जी की बात करें तो ये चांदी का है, और एच जी पारे का है, और एफ ही लोहे का रासायनिक सूत्र है। अगला क्वेश्चन है अपना, where does impure blood flow, यानी अशुद्ध रक्त कहाँ बहता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, धमनी, शिरा, गुर्दा या फिर फेफड़े। तो अशुद्ध जो रक्त होता है अपने शरीर का कहाँ पर बहता है? ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, शिराओं में। जबकि शुद्ध रक्त जो होता है वो धमनियों में बहता है। अगला क्वेश्चन अपना, which of the following vitamin is fat soluble, यानी निम्न में से कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, vitamin B, vitamin C, vitamin D या राइबोफ्लेविन। तो इनमें से कौन सा विटामिन है जो वसा में घुलनशील है? तो ध्यान रखना, वसा के अंदर ए, डी, ई और के, ये चारों विटामिन है जो वसा के अंदर घुलनशील है। तो देखो यहाँ पर डी आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। जबकि बी और सी ऐसे विटामिन है जो जल में घुलनशील है।
अगला क्वेश्चन है अपना, on that does the chemical property of an atom depend, यानी परमाणु का रासायनिक गुण किस पर निर्भर करता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, संयोजकता, परमाणु क्रमांक, परमाणु भार या इनमें से कोई नहीं। तो किसी भी परमाणु का जो रासायनिक गुण है वो किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, परमाणु। अगला क्वेश्चन अपना, which gas has the highest concentrations in biogas, यानी बायोगैस में कौन सी गैस की मात्रा सर्वाधिक होती है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, मिथेन, मैथेन, प्रोपेन या फिर एसिटिलीन। तो बायोगैस के अंदर लगभग 55 से लेकर 60% तक मीथेन होती है। तो ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा, सबसे अधिक मात्रा के अंदर मीथेन होती है। अगला क्वेश्चन अपना, what is the hardest part of the human body, यानी मानव शरीर का सबसे कठोर हिस्सा क्या होता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, डेंटाइन, केराटिन, एनामेल या फिर हड्डी। तो मानव शरीर का जो सबसे कठोर हिस्सा है वो है अपने दांतों का एनामेल, यानी दांतों के ऊपर जो परत चढ़ी हुई होती है वो अपने शरीर का सबसे कठोर हिस्सा होता है। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला पार्ट है अपना मैथ का, और मैथ का पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31 कि 16 और 20 के लिए तीसरा अनुपातिक ज्ञात करिए। ठीक है, देखो तीसरा अनुपात कैसे पता करते हैं, जैसे अपने पास दे रखा है 16 और 20। ठीक है, तो 16 अनुपात 20, तृतीय अनुपाती में ध्यान रखना हमेशा दूसरा पद दोबारा लिखा जाता है और चौथे पद को x मान लो। अब बाह्य पदों का गुणनफल, आंतरिक पदों का गुणनफल, तो 16 को x से गुणा किया तो 16x बराबर 20 इंटू बीस और ये 16 गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग के अंदर। अब जो कट रहा है उसको काट दो, देखो 4 से कट रहा है, चार चौक सोलह और चार पंजे बीस और चार का भाग बीस में पाँच बार, पाँच को पाँच से गुणा किया तो पच्चीस, तो इसका तृतीय अनुपाती क्या हो जाएगा, पच्चीस। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना 600 का कितना प्रतिशत 480 होता है। देखो कुल कितना है 600 और 600 में से कितना है 480, इसका प्रतिशत निकालना है तो 100 में से कितना होगा एक्स, वजर गुणा कर दो इसको, तो ये हो जाएगा अपने पास 600x बराबर 100 इंटू चार सौ अस्सी और 600 गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग के अंदर, जो कट रहा है उसको काट दो। सबसे पहले दो जीरो से दो जीरो और छः का भाग अड़तालीस में आठ बार जीरो का जीरो, तो 600 का जो 480 है वो कितना परसेंट होता है अस्सी परसेंट। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, 12 लड़कों की औसत आयु 15 वर्ष है, यदि पहले दो लड़कों की औसत आयु 20 वर्ष है तो बाकी लड़कों की औसत आयु क्या होगी। ठीक है, देखो लड़के कितने हैं 12 और इनका एवरेज कितना है 15 साल, तो इनकी कुल उम्र कितनी हो जाएगी, 12 को 15 से गुणा कर दो, पंद्रह दूना तीस और पंद्रह और तीन अठारह, एक सौ अस्सी साल। ये एक सौ अस्सी साल सभी बारह लड़कों की कुल आयु है। अब इसने कहा कि पहले दो लड़के, इन बारह में से जो पहले दो है उनकी औसत आयु है बीस साल, तो उनकी कुल उम्र कितनी हो जाएगी, बीस को दो से गुणा कर दो चालीस साल। तो अब बचे कितने हैं? दस लड़के, और उनकी उम्र कितनी बची हुई है? एक सौ अस्सी में से चालीस को माइनस कर दो, एक सौ चालीस साल। तो बताओ उनकी औसत आयु क्या होगी? तो देखो लड़के हैं दस और उनकी कुल आयु है एक सौ चालीस साल, तो औसत निकालना है तो एक सौ चालीस में दस का भाग दे तो जीरो से जीरो कट गया। बचे हुए छात्रों की औसत आयु कितनी है? चौदह वर्ष। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, दो संख्याओं का मैसे पे 119 तथा लेसे पे ग्यारह हज़ार सात सौ इक्यासी है, उनमें से एक संख्या एक हज़ार इकहत्तर है तो दूसरी संख्या बताओ। ठीक है, देखो एलसीएम और एचसीएफ दे रखा है और उनमें से एक संख्या दे रखी है, दूसरी हमें पता करनी है। तो प्रथम संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर होता है एलसीएम इंटू एचसीएफ। ठीक है, तो प्रथम संख्या दे रखी है एक हज़ार इकहत्तर इंटू दूसरी हमें पता नहीं है एक्स, एलसीएम दे रखा है ग्यारह हज़ार सात सौ इक्यासी और एचसीएफ दे रखा है एक सौ उन्नीस। ये एक हज़ार इकहत्तर गुणा में कहाँ चला जाएगा? भाग के अंदर। अब जो कट रहा है उसको काट दो। ठीक है, तो देखो यहाँ पर एक हज़ार इकहत्तर और ग्यारह हज़ार सात सौ इक्यासी ये नौ से कटता है डायरेक्ट, तो नौ एक कम नौ एक बच गया, फिर नौ एक कम नौ बच गया यहाँ पर आठ और नब्बे नब्बे इक्यासी, एक सौ उन्नीस बार। ठीक है, और ये नौ एक कम नौ बच गया दो, नौ तिया सत्ताईस, फिर आठ में नहीं जाता है जीरो और नब्बे नब्बे इक्यासी। ठीक है, एक सौ उन्नीस से एक सौ उन्नीस कट गया, क्या बचा अपने पास? तेरह सौ नौ। तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी? तेरह सौ नौ। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, एक व्यक्ति नौ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से शेयर करता है तो मीटर पर मिनट चाल बताइए। ठीक है, देखो चाल उसकी जो दे रखी है वो किलोमीटर प्रति घंटे में दे रखी है और हमें मीटर पर मिनट में बताना है। तो यहाँ पर लिखना है मीटर और इधर लिखना है मिनट। ठीक है, पर मिनट का मतलब एक मिनट की हमें चाल पता करनी है। तो देखो नौ किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब क्या होता है कि नौ किलोमीटर वो एक घंटे में जा रहा है, तो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? साठ मिनट। और नौ किलोमीटर जा रहा है, नौ किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? नौ हज़ार मीटर, यानी वो नौ हज़ार मीटर की दूरी साठ मिनट में तय करता है। तो बताओ एक मिनट में कितने मीटर जाएगा? एक्स, हज़ार गुणा कर दो इसको, तो ये जाएगा साठ एक्स बराबर नौ हज़ार को एक से गुणा किया तो नौ हज़ार, और ये साठ गुणा में कहाँ चला जाएगा? भाग में। जीरो से जीरो कट गया, नौ सौ में छः का भाग दे दो, छः कम छः बच गया तीन, छः पाँच तीस, जीरो का जीरो, तो उसकी चार हो जाएगी एक सौ पचास मीटर पर मिनट। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, एक समकोण त्रिभुज का कर्ण तेरह मीटर तथा आधार पाँच मीटर है तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात करो। देखो एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज किसको बोलते हैं? जिसका एक कोण हमेशा नब्बे डिग्री का होता है। उसका कर्ण तेरह मीटर है और आधार पाँच मीटर है, बताओ इसका क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, तो क्षेत्रफल क्या होता है? एक बटा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई। ठीक है, तो आधार हमें पता है कि पाँच है, तो एक बटा दो इंटू पाँच इंटू ऊंचाई हमें पता नहीं है, यानी ये जो इसका लंब है ये इसकी हाइट ऊंचाई होती है। तो अब देखो आ, किसी भी समकोण त्रिभुज की अगर दो भुजा दे रखी है और तीसरी निकालनी है तो हमें पाइथागोरस प्रमेय का यूज़ करना है। और पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। तो कर्ण दे रखा है तेरह का स्क्वायर बराबर लंब हमें पता नहीं है और आधार दे रखा है पाँच, तो पाँच का स्क्वायर। तेरह का स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन, लंब का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर पच्चीस। ये पच्चीस प्लस का इधर आएगा तो एक सौ उनसत्तर माइनस पच्चीस बराबर लंब का स्क्वायर। एक सौ उनसत्तर में से पच्चीस गया तो एक सौ चौवालीस बराबर लंब का स्क्वायर। स्क्वायर हटाएंगे रूट लग जाएगा तो लंब कितना है इसका, एक सौ चौवालीस का रूट होता है बारह, तो यानी इसकी हाइट कितनी है बारह मीटर, तो ऊंचाई होगी इसकी बारह। अब इसको सरल कर लो, दो का भाग बारह में छः बार और पाँच छः तीस, तो उसका क्षेत्रफल हो जाएगा तीस वर्ग मीटर। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि एक समबहुभुज में दस भुजाएं हैं, उसके प्रत्येक आंतरिक कोण का मान होगा, ठीक है। तो एक बहुभुज है जिसके अंदर भुजाएं दस है और उसके आंतरिक कोणों का योग निकालना है। तो प्रत्येक आंतरिक कोण क्या होता है, देखो अगर सभी कोणों का योग निकालना है तो two n minus four into नब्बे होता है, ठीक है। लेकिन प्रत्येक आंतरिक कोण निकालना है तो इसमें एन का भाग लगता है, ठीक है। सारे कोण के लिए two n minus four into समकोण, और अगर दो भुजाओं के बीच का कोण या आंतरिक कोणों का माप निकालना है तो एन का भाग दे दो, और एन यहाँ होती है भुजाओं की संख्या, तो एन का मान कितना हो गया यहाँ पर दस, तो ये हो जाएगा अपने पास कोष्टक दो इंटू दस माइनस चार बटा नब्बे बटा दस, ठीक है। दस दूना बीस, बीस में से चार गया तो सोलह इंटू नब्बे बटा दस, जीरो से जीरो कट गया और सोलह को नौ से गुणा किया तो एक सौ चौवालीस। तो एक दस भुजा वाली आकृति के आंतरिक कोणों का मान कितना होगा एक सौ चौवालीस डिग्री। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि कोष्टक x प्लस तीन कोष्टक बंद और कोष्टक x प्लस पाँच का गुणनफल क्या होगा, ठीक है। हमें x प्लस तीन को गुणा करना है x प्लस पाँच से, ठीक है। अब दो कोष्टकों की संख्या कैसे गुणा करते हैं, सबसे पहले ये x इस x से गुणा होगा, फिर ये x इस पाँच से गुणा होगा। तो देखो x को x से गुणा किया तो एक्स स्क्वायर और x को प्लस पाँच से गुणा किया तो प्लस का पाँच एक्स। अब ये तीन x से गुणा होगा और ये तीन पाँच से गुणा होगा, तो तीन को x से गुणा किया तो देखो प्लस का तीन है और प्लस का x है तो प्लस का तीन एक्स आएगा, और फिर प्लस के तीन को प्लस पाँच से गुणा किया तो पाँच दिया पंद्रह, और किसका आएगा पंद्रह प्लस का, ठीक है। तो ये हो जाएगा अपने पास एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस का और तीन एक्स प्लस का दोनों जुड़ जाएगा, आठ एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो। तो इसका गुणनफल क्या होगा, एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स प्लस पंद्रह। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना राम तथा मुक्ता की आयु का अनुपात तीन अनुपात पाँच है। एक ही बात करा मतलब वर्तमान आयु है, तो वर्तमान में ये राम है और ये मुक्ता है, ठीक है। इनकी आयु का अनुपात है तीन अनुपात पाँच, तो इसको तीन एक्स मान लो, इसको पाँच एक्स मान लो। नौ वर्ष बाद तो दोनों की आयु में नौ नौ साल जोड़ दो तो राम की हो जाएगी तीन एक्स प्लस नौ और मुक्ता की हो जाएगी पाँच एक्स प्लस नौ, तब इनकी आयु का अनुपात हो जाएगा तीन अनुपात चार, ठीक है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो चार तिया बारह एक्स प्लस नौ चौक छत्तीस बराबर तीन तरीका है तीनों पाँच पंद्रह एक्स प्लस नौ तिया सत्ताईस। एक्स एक्स एक तरफ और नंबर नंबर एक तरफ कर दो तो ये बारह एक्स यही रहेगा, इधर आएगा तो माइनस का पंद्रह एक्स बराबर ये सत्ताईस वहीं रहेगा, इधर आएगा तो माइनस का छत्तीस। बारह एक्स में से पंद्रह एक्स गया तो माइनस का तीन एक्स, सत्ताईस में से छत्तीस गया तो माइनस का नौ, माइनस माइनस कैंसिल, तीन गुणा में भाग में चला जाएगा, नौ में तीन का भाग तीन बार जाता है, तो एक्स का मान कितना आया तीन। तीनों को दोनों को तीन से गुणा कर दो, ये हो जाएगा तीन त्रिका नौ और तीनों पंजो पंद्रह, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि बताओ मुक्ता की वर्तमान आयु क्या होगी, तो मुक्ता की वर्तमान आयु क्या है पंद्रह वर्ष। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, किसी वस्तु को पाँच सौ चौबीस रुपये में बेचने पर उतना ही लाभ होता है जितना उसे चार सौ बावन रुपये में बेचने पर हानि होती, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। देखो इस टाइप का अगर कोई सवाल दे रखा हो तो उसको करने का सबसे बेस्ट तरीका है कि दोनों विक्रय मूल्य को जोड़कर आधा कर दो, ठीक है। एक बार पाँच सौ चौबीस रुपये में बेच रहा है और एक बार चार सौ बावन रुपये में बेच रहा है, इसको जोड़कर इसको आधा कर दो, क्योंकि पाँच सौ चौबीस रुपये में बेचने पर जितना इसको लाभ हो रहा है उतना ही चार सौ बावन रुपये में बेचने पर इसको हानि हो रही है। मतलब जो इसका क्रय मूल्य है वो इन दोनों का सेंटर नंबर है, और किसी भी दो संख्याओं के सेंटर या बीच का नंबर पता करना है तो दोनों को जोड़कर आधा कर दो, ठीक है। तो चार और दो छः, पाँच और दो सात और चार और पाँच नौ बटा दो, ठीक है। नौ सौ छिहत्तर में दो का भाग दे दो, दो चौक आठ, एक बज गया, दो आटे सोलह, एक बज गया, दो आटे सोलह, तो उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा चार सौ अट्ठासी। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, किस दर से पाँच सौ रुपये का साधारण ब्याज चार वर्ष में चालीस रुपये बनता है। देखो मूलधन दे रखा है पाँच सौ रुपये, समय चार वर्ष दे रखा है और ब्याज है चालीस रुपये, हमें दर पता करनी है। फॉर्मूला क्या होता है, P into T into R upon hundred बराबर होता है एस आई, ठीक है। तो मूलधन के नीचे लिख दो पाँच सौ, टाइम चार वर्ष है, दर हमें पता नहीं है, आर अपॉन हंड्रेड और ब्याज इसका चालीस रुपये, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो आर बराबर हो जाएगा सौ इंटू चालीस बटा पाँच सौ इंटू चार। अब जो कट रहा है उसको काट दो, सबसे पहले दो जीरो से ये दो जीरो कट गया और पाँच का भाग चालीस में आठ बार और आठ में चार का भाग दो बार, तो दर क्या हो जाएगी दो परसेंट। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना पॉइंट तीन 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 को साधारण भिन्न में बदलो। देखो ये कंटिन्यू चल रही है, अगर कोई नंबर कंटिन्यू चलता है तो उसको रोकने के लिए जो नंबर रिपीट होता है उस पर बार लगता है, तो ये हो जाएगा अपने पास जीरो पॉइंट तीन पर बार, ठीक है। और अगर इसको हम सरल करेंगे तो ये बार हटता है तो इसका आधार क्या आता है नौ, तो ये हो जाएगा अपने पास तीन बटा नौ और कट रहा है ये, ये हो जाएगा एक बटा तीन, तो पॉइंट तीन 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 का साधारण भिन्न क्या होगी एक बटा तीन। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन अपना, एक परीक्षा में 400 विद्यार्थी पास हुए तथा 60% विद्यार्थी फेल हुए तो कुल कितने विद्यार्थी है? देखो 60% विद्यार्थी जो फेल हुए, प्रतिशत का सवाल है तो हम कुल कितना मान लेते हैं 100। 100 में से फेल कितने हुए 60, तो पास कितने होंगे 40। ठीक है, 40% पास हुए और 60% फेल हो गए। इसने कहा कि 400 विद्यार्थी पास हुए, पास होने वाले विद्यार्थी वास्तव में कितने हैं 400। तो बताओ कुल कितने विद्यार्थी है, कुल के नीचे एक्स मान के क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये हो जाएगा अपने पास चालीस एक्स बराबर सौ इंटू चार सौ और चालीस गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग के अंदर। चार सौ का, चार सौ में चालीस का भाग दस बार और दस को सौ से गुणा किया तो एक हज़ार, यानी कुल कितने विद्यार्थी है एक हज़ार। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, यदि y की घात दस इंटू वाई की घात पाँच बराबर है y की घात k इंटू वाई की घात दो के, तो k का मान क्या होगा? देखो अपने पास दे रखा है y की घात दस इंटू वाई की घात पाँच बराबर y की घात k इंटू वाई की घात दो के, और यहाँ हमें k का मान पता करना है। देखो गुणा के अंदर अगर आधार समान हो तो हमेशा घातें जुड़ती है, तो देखो यहाँ आधार समान है y की घात पाँच और y की घात दस, तो यहाँ y की घात क्या हो जाएगी पाँच और दस पंद्रह बराबर, यहाँ भी आधार समान है तो y की घात k के अंदर अगर हम दो के जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा थ्री के, दोनों का बेस बराबर है तो कट जाएगा ये, अपने पास बचा थ्री के बराबर पंद्रह, ये तीन गुणा में भाग में चला जाएगा तो k का मान कितना हो गया पंद्रह में तीन का भाग पाँच बार, तो ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, यदि किसी गोले की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? ठीक है, देखो एक गोला है इसकी रेडियस दे रखी है चौदह सेंटीमीटर और हमें गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो चार की जगह चार, पाई का मान बाईस बटा सात और रेडियस है इसकी चौदह, तो चौदह इंटू चौदह, जो कट रहा है उसको काट दो तो सात से चौदह दो बार और जो बाकी बचा उनको गुणा कर दो। ठीक है, तो बाईस चौक अट्ठासी होता है और चौदह दूना अट्ठाईस। ठीक है, अट्ठासी को अट्ठाईस से गुणा करेंगे तो अपने पास आएगा दो हज़ार चार सौ चौंसठ, तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा दो हज़ार चार सौ चौंसठ centimetre square. Option number A अपना राइट आंसर हो जाएगा। और लास्ट पार्ट अपना रीजनिंग का कि अगला पद ज्ञात करो, एक सीरीज दे रखी है A N B O C P और डी एक्स, इसका अगला पद हमें पता करना है। तो देखो यहाँ पर ए के बाद बी आ रहा है, यहाँ पर एक प्लस कर रहा है, बी के बाद सी, यहाँ भी एक प्लस, सी के बाद डी तो एक प्लस, तो डी का एक प्लस क्या होगा ई। ठीक है, इसी तरह एन का ओ, ओ का पी, पी का क्यू, एक एक बढ़ रहा है तो क्यू का एक प्लस क्या हो जाएगा आर, तो अपना आंसर हो जाएगा E R. Option number A अपना राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है अपना, यदि कैजुअल को S A C L A U के कोड के रूप में लिखा जाता है तो बताओ मैट्रिक का कोड क्या होगा। देखो अपने पास दे रखा है C A S U A L और इसको लिख रहा है ये S A C L A U, तो उसी भाषा के अंदर matric M A T R I C का कोड क्या होगा। देखो यहाँ पर ये जो अपने पास फर्स्ट वर्ड लिखा हुआ है उसके तीन तीन पार्ट कर रहा है और इसको ये उल्टा करके लिख रहा है। इसी तरह यू ए एल का उल्टा हो जाएगा ए एल यू, यानी आधे आधे दो हिस्से कर रहा है और दोनों हिस्सों को उल्टा करके लिख रहा है। तो यहाँ भी सेम काम हमें पीछे करना है, आ, मैट्रिक के दो हिस्से कर दो एम ए टी और आर आई सी और इनको उल्टा कर दो, तो ये हो जाएगा अपने पास टी ए एम और सी आई आर. ठीक है, एम का एम ए टी का उल्टा टी ए एम और आर आई सी का उल्टा सी आई आर, तो मैट्रिक का कोड क्या हो जाएगा T A M C I R, option number C अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, श्रृंखला के रिक्त स्थान में आने वाली संख्या क्या होगी। एक सीरीज दे रखी है एक सौ एक, सौ, छियानवे, सत्यासी और इकहत्तर। बताओ इसका अगला पद क्या होगा। देखो सौ के बाद क्या आ रहा है, एक सौ एक के बाद आ रहा है सौ, यानी ये एक माइनस कर रहा है। यहाँ सौ के बाद छियानवे आ रहा है तो यहाँ पर चार माइनस कर रहा है। ठीक है, छियानवे के बाद सत्यासी आ रहा है, यहाँ पर ये नौ माइनस कर रहा है, और सत्यासी के बाद इकहत्तर आ रहा है तो यहाँ पर ये सोलह माइनस कर रहा है। ठीक है, तो इस सीरीज के अंदर हम देखते हैं एक, चार, नौ और सोलह माइनस कर रहा है, तो एक, चार, नौ और सोलह ये क्या है, स्क्वायर नंबर। ठीक है, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर और चार का स्क्वायर। तो अब क्या करेगा ये पाँच का स्क्वायर माइनस करेगा, और पाँच का स्क्वायर क्या होता है पच्चीस। ठीक है, और इकहत्तर में से अगर हम पच्चीस को माइनस करेंगे, ठीक है, इकहत्तर और इसमें से अगर हम पच्चीस को माइनस करेंगे तो अपने पास क्या आएगा छियालीस। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, भिन्न शब्द ज्ञात कीजिए। देखो चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से एक भिन्न शब्द ज्ञात करना है। पाठक, लेखक, रिपोर्टर और प्रकाशक, इनमें से एक भिन्न है और उस भिन्न का हमें पता करना है। इस क्वेश्चन का आंसर आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर दो और जितना हो सके इस वीडियो पर कमेंट करो, ताकि आप अगर कमेंट करते हो तो जो यूट्यूब के जो एल्गोरिथम होता है उसके अंदर रिकमेंडेशन में वीडियो ज़्यादा जाती है। और लास्ट क्वेश्चन है अपना कि शब्द टी एच ई ए डब्ल्यू के अक्षरों को अक्षरों से एक अनाज का नाम बनता है जिसका अंतिम अक्षर क्या होगा। ठीक है, अपने पास दे रखा है टी एच ई ए और डब्ल्यू। अगर इसको हम सही और सार्थक क्रम में लिखेंगे तो एक अनाज का नाम बनेगा, तो बताओ उसका अंतिम अक्षर क्या होगा। ठीक है, तो इस शब्दों को अगर हम सही लिखते हैं तो इससे बनता है डब्ल्यू एच ई ए और टी। ठीक है, वीट, और वीट का मतलब होता है गेहूं। ठीक है, तो इसका अंतिम अक्षर क्या हो रहा है टी। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, नए हो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।